आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं मेरा चैनल ब्लू ग्लोरीज। काइंडली जो भी न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज जो रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है मज़ेदार सा मटर पुलाव रेसिपी। मटर पुलाव बनाने के लिए मैंने लिया हाफ़ के जी राइस, हाफ़ के जी मटर, अनियन, ग्रीन चिल्ली, गार्लिक, गरम मसाला, salt, chilli flakes, chicken powder और बिरयानी मसाला। अब हम ऑनियन को कर लेंगे कट और गार्लिक का हम बना लेंगे पेस्ट और ग्रीन चिली को भी कट कर लेंगे। अनियन को हम सेंटर से दो पीस करेंगे और स्लाइस में इसको करेंगे कट। अनियन को हम स्लाइस में कट करेंगे। इसी तरह हम सारी अनियन जो है वो कट कर लेंगे। सारी अनियन कट कर ली है। अब हम ग्रीन चिली को टू पीसेस में कट करेंगे। इसके सेंटर से हम दो पीस करेंगे और इसी तरह हम तमाम ग्रीन चिली को कट कर लेंगे। ग्रीन चिली मटर पुलाव में बहुत अच्छा टेस्ट देती है। और अब हम लेंगे एक पैन, उसमें हम कट किया हुआ अनियन डाल देंगे। और हम अनियन को करेंगे लाइट सा ब्राउन, क्योंकि मुझे राइस में इतना ज़्यादा कलर नहीं देना, तो मुझे वाइट राइस बनाने हैं, इसलिए मैं इसको लाइट सा ब्राउन करूँगी। आप जितना कलर पसंद करते हैं राइस में उतना ही अनियन को ब्राउन करें। और अब मैं डाल दूँगी इसमें गरम मसाला और हम इसे लाइट सा ब्राउन कर लेंगे। हमारा जो अनियन है लाइट ब्राउन हो चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे गार्लिक पेस्ट। इसे कर लेंगे हम मिक्स। मैं डाल दूँगी अब इसमें chicken powder, biryani masala, chilli flakes और सॉल्ट। चिकन पाउडर जो है मटर पुलाव में बहुत अच्छा टेस्ट लेकर आएगा। और मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर। एक टमाटो हम डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल दें। और अब मैं इसमें डाल दूँगी मटर और इसे कर लेंगे हम अच्छे तरीके से मिक्स। और अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी और राइस को मैंने कर लिया था सौ। और अब हम इसे कवर कर देंगे तकरीबन टेन मिनट्स के लिए। टेन मिनट्स के लिए मैंने इसको कवर कर दिया है। पानी में बॉईल आ चुका है और टेन मिनट्स हो चुके हैं। मटर जो है हमारे गल चुके हैं। और अब मैं इसमें डाल दूँगी सोक किए हुए राइस। सोक किए हुए राइस इसमें मैं सारे डाल दूँगी और इसे हम कर लेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद हम इसे कर लेंगे कवर ताकि इसका पानी जो है वो ड्राई हो जाए। अब ये पानी हमारा ड्राई हो चुका है। अब मैं इसको लगा दूँगी दम। अब हम इसे दम पर रख देते हैं तकरीबन 15 मिनट्स के लिए। और 15 मिनट्स के लिए मैंने दम पर रख दिया इसको। अब हम इसे चेक कर लेते हैं और हमारे राइस में दम आ चुका है। बहुत ही अच्छा राइस और खिला खिला राइस बना है। अब हम इसे कर लेते हैं डिश आउट। मैंने राइस को डिश आउट कर दिया है। मेरी रेसिपी आपको पसंद आए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आने वाली नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।